अस्राम लेकम आज आपको तंदूरी चीकन बनाना सिखा रहे हैं जिसके लिए स्कीन के साथ एक चीकन ली है इसको चार ही सुमें काट लिया है और इन में गहरे काट लगा दिये हैं एक खाने का चमच नमक यावने टेस्स के हिसाब से डाल ले एक खाने का चमच लाल मिजु का पाउडर एक खाने का चमच अध्रक लसन का पेस्ट एक खाने का चमच दनिया पाउडर एक चाय का चमच गरम साला पाउडर दो खाने का चमच लेमन जूस एक खाने का चमच जीरा पाउडर एक छुताई चाय का चमच रेड ओरेंज फूड कलर दो खाने का चमच ओयल और आदा कप दही चिकन को मेरिनेट करने के लिए एक बॉल में दही लाल मेचुका पाउडर नमक अद्रक और लसन का पेस्ट गरमसाला पाउडर दन्या पाउडर जीरा पाउडर लेमन जूस ओइल और फूड कलर डाल कर मिक्स कार लेंगे सब चीजू को अची तरह से मिक्स कार दिया है अब मेरिनेशन में चिकन डाल कर अची तरह से कोट कार लेंगे मेरीनेशन में चिकन को अच्छी तरह से कोट कर दिया है आप चिकन को 4-5 गेंटे या पूरी रात मेरीनेट करके रख देंगे 5 गेंटे के बाद मेरीनेट की हुई चिकन को एक ओवन प्रूफ डिश में डाल देंगे और तंदूरी चिकन को फ्री हीटिड ओवन में 200 डिग्री सेंटिग्रेट पर 30-40 मिन तक वेकर लेंगे तंदूरी चिकन को अबन से निकाल के सर्व कर दिया है बहुत एजी और सिंपर रैस्पी आप इसको जुरूर चाहिए गर बताइएगा आपकी तंदूरी चिकन कैसी बनी अकर आपको रैस्पी अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना न बूले लाहाफीज